हाय एवरीवन, फिर से एक न्यू इंटरेस्टिंग वीडियो में आप सबका स्वागत है। सो दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से आज मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि bank of india का इंटरनेट बैंकिंग सेवा किस प्रकार से एक्टिवेट किया जाता है। इस वीडियो के माध्यम से मैं आप लोगों को कंप्लीट प्रोसेस बताने वाला हूं। दोस्तों, ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा, काफ़ी नॉलेजेबल होगा। अगर आप भी अपना bank of india का इंटरनेट बैंकिंग सेवा एक्टिवेट करना चाहते हैं तो इस वीडियो को कंप्लीट वॉच कीजिएगा। मैं यहाँ पे कंप्लीट प्रोसेस आप लोग को बताने वाला हूँ। तो चलिए इस वीडियो शुरू करते हैं फटाफट और सीख लेते हैं और जान लेते हैं। उससे पहले आप सबसे एक निवेदन है, अभी तक दोस्तों वीडियो को लाइक नहीं किए तो वीडियो को फटाफट लाइक कर देना। चैनल पर नए हैं इसी प्रकार से वीडियो पाना चाहते हैं तो वीडियो के नीचे देखिए रेड कलर सब्सक्राइब का बटन मिलता है, उस पर क्लिक कर देना, बेल घंटे भी आप लोगों को प्रेस कर देना ताकि आने वाला हर नेक्स्ट वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुंच सके। सबसे पहले दोस्तों आप अपने फोन, लैपटॉप, कंप्यूटर में कोई भी ब्राउजर होगा ब्राउजर ओपन कर लेना है। ब्राउजर ओपन करने के बाद यहाँ पर सर्च बार में आपको टाइप करना है bank of india, जैसे स्क्रीन पर देख सकते हैं। जैसे सो bank of india आप टाइप करते हैं, टाइप करने के बाद पहला ही वेबसाइट आपके पास नजर आ जाता है bank of india, देख सकते हैं आपके पास नजर आता हुआ, ठीक है। आपको इसी पर ऊपर क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे आपके पास इस प्रकार से इंटरफेस आ जाता है। अब सो यहाँ पे देख सकते हैं काफी सारा काम किया जाता है, लेकिन सो यहाँ पे मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप अपना बैंक का इंटरनेट बैंकिंग सेवा किस प्रकार से एक्टिवेट करेंगे, ठीक है। उसके लिए सो देख सकते हैं इधर आपको आ जाना है कॉर्नर में, यहाँ पर देख सकते हैं काफी सारा ऑप्शन बना हुआ है और यहाँ पर देख सकते हैं आपके पास एक ऑप्शन नजर आता होगा पर्सनल, ठीक है। आपको पर्सनल के ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे आपके पास इस प्रकार से इंटरफेस आ जाता है, ठीक है। देख सकते हैं इस प्रकार से डैशबोर्ड ओपन हो जाता है। अब दोस्तों यहाँ पे आपको ओके पर क्लिक करना है। जैसे सो ओके पर क्लिक करते हैं तो bank of india का इंटरनेट बैंकिंग सेवा वाला यहाँ पर पेज आ जाता है, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ से मैं प्रोसेस बताने वाला हूँ किस प्रकार से आप अपना bank of india का इंटरनेट बैंकिंग सेवा एक्टिवेट करेंगे। उससे पहले सो मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ, अगर आप फोन में ओपन करते हो तो इसे डेस्कटॉप साइड में कर लीजिएगा, ठीक है, ताकि वहाँ पर बेहतर तरीके से आपको देख सके और काम कर सके, ठीक है। बाकी सो लैपटॉप या तो कंप्यूटर में करते होंगे कोई भी प्रॉब्लम आने वाली बात नहीं है, तो बस इतना आपको ध्यान देना। बाकी जो प्रोसेस होता है सब कुछ सेम होने वाला है। चलिए फटाफट मैं आप लोग को बता देता हूँ। उससे पहले सो मैं आप लोग को बताना चाहता हूँ, अगर आपके पास पहले से यूजर आईडी और पासवर्ड क्रिएट किए के रखे होंगे, अपना इंटरनेट बैंकिंग सेवा को एक्टिवेट किए होंगे, तो सिंपल से सो यहाँ पे यूजर आईडी पासवर्ड डाल करके आप सबमिट वगैरह कीजिएगा तो आपका लॉगिन हो जाता है, ठीक है। आप फर्स्ट यूजर हैं, आप यहाँ पे एक्टिवेट करना चाहते हैं, उसके लिए देख सकते हैं यहाँ पे आपके पास एक सेक्शन बना हुआ नजर आता होगा न्यू यूजर का, ठीक है। और इस पेज का दोस्तों डायरेक्ट लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा। लिंक पर जब क्लिक करेंगे आपको इसी पेज तक रिडायरेक्ट कर देगा, ठीक है। काफी ईजी हो जाएगा। चलिए यहाँ पे न्यू यूजर नजर आता होगा, आपको इसी पर आपको क्लिक करना है। जैसे इस पर क्लिक करते हैं आपको एक नया पेज में रिडायरेक्ट कर देता है, जैसे स्क्रीन पर यहाँ पे देख सकते हैं। चलिए सो सबसे पहले मैं आप लोग को बता देता हूँ bank of india का इंटरनेट बैंकिंग सेवा एक्टिवेट करने के लिए सबसे पहले डॉक्यूमेंट क्या क्या लगता है, क्या क्या दस्तावेज लगेगा, वो मैं आपको सबसे पहले बता देता हूँ, ठीक है। तो जो भी यहाँ पर लगता है सो सिंपल से नंबर टाइप करना पड़ता है, कौन कौन सा नंबर आपको लिखना होगा वो मैं आपको क्लियर कर देता हूँ। इसके लिए जो आपके पास डॉक्यूमेंट होना चाहिए, सबसे पहले आपका जो bank of india का पासबुक है वो अपने पास रख लीजिए, उसमें सब पूरा डिटेल आपका मिल जाएगा, जैसे बैंक अकाउंट नंबर वगैरह मिल जाएगा। उसके बाद आपके पास डेबिट कार्ड या तो फिर एटीएम कार्ड है वो रख लीजिए, उसमें सो डेबिट कार्ड का लास्ट नंबर, फर्स्ट नंबर और एक्सपायरी डेट वगैरह मिल जाएगा, ठीक है। उसके बाद जो लास्ट आपके पास आता है वो मोबाइल नंबर जो आपके bank of india के साथ है वो मोबाइल नंबर अपने पास रख लीजिए। इतना ही आपके पास डॉक्यूमेंट होना चाहिए। उसके बाद bank of india का इंटरनेट बैंकिंग सेवा इजी वे में आप एक्टिवेट कर सकते हैं, ठीक है। तो आशा करता हूँ आपको डॉक्यूमेंट समझ आ गया होगा। चलिए अब आगे का प्रोसेस समझते हैं किस प्रकार से आपको यहाँ पे कहाँ कहाँ कौन सा नंबर आपको फिल करना है, ठीक है। तो सबसे पहला ऑप्शन देख सकते हैं यहाँ पर स्क्रीन पर नजर आता होगा अकाउंट नंबर, ठीक है, यहाँ पर नजर आता होगा। तो जो भी आपका bank of india का है अकाउंट नंबर यहाँ पे फिल कर दीजिए। अकाउंट नंबर फिल कर देने के बाद यहाँ पे आपको थोड़ा सा ध्यान देना है, मोबाइल नंबर फिल करना, इसका प्रोसेस आप समझिएगा, नहीं तो दोस्तों आपका आगे का प्रोसेस नहीं हो पाएगा। तो मोबाइल नंबर फिल करने से पहले दोस्तों आपको यहाँ पे कंट्री कोड लगाना है, ठीक है। तो इंडिया का जो कंट्री कोड है दोस्तों वो नाइन वन है, ठीक है। सबसे पहले नाइन वन लिखना है, उसके बाद जो भी मोबाइल नंबर आपका bank of india के साथ लिंक होगा वो लिखिए। जैसे यहाँ पर स्क्रीन पर देख सकते हैं यहाँ पे फ्लैश होता होगा, प्रोसेस इसका क्या है, इस किस प्रकार से आपको टाइप करना है। सबसे पहले नाइन वन लिखना है, प्लस नहीं देना है, जैसे यहाँ पर देख सकते हैं प्लस का निशान आपको नहीं देना है। उसके बाद नाइन वन लिखने के बाद जो भी मोबाइल नंबर होगा वो कंप्लीट कीजिए, ठीक है, जैसे स्क्रीन पे यहाँ पे नजर आता होगा, ठीक है। सेम तरीका से आपको लिखना है, अगर इस तरह नहीं लिख लेते हैं तो आगे का प्रोसेस नहीं होगा, क्लियर हो गया होगा। उसके बाद यहाँ पे कैप्चा नजर आ रहा है, कैप्चा दोस्तों यहाँ पर आपको इस बॉक्स में फिल करना है। अगर कैप्चा समझ नहीं आता है तो एक बार यहाँ पर रिफ्रेश कर सकते हैं, दोबारा कैप्चा मंगा सकते हैं, ठीक है। इतना फिल कर देने के बाद फाइनल आपके पास नजर आता है कंटिन्यू, कंटिन्यू के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद आपके पास एक नया इंटरफेस आ जाता है। अब दोस्तों फाइनली आपका जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर होगा आपके बैंक अकाउंट के साथ, जो मोबाइल नंबर के यहाँ पे कुछ डिजिट आपके पास हो जाता है, ठीक है, उस पर एक ओटीपी गया होगा, ओटीपी यहाँ पे आपको फिल करना है, ठीक है। ओटीपी फिल कर देने के बाद फाइनली आपके पास नजर आता है कंटिन्यू, आपको कंटिन्यू के ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे उसको कंटिन्यू पर क्लिक करते हैं उसके बाद एक नया इंटरफेस आ जाता है, जिस स्क्रीन पर देख सकते हैं। अब उसमें मैंने आपको बोला था पहले ही कि आप अपने पास अपना डेबिट कार्ड या तो फिर एटीएम कार्ड रख लीजिए, उसी से दोस्तों कुछ डिटेल यहाँ पे फिल किया जाता है। चलिए मैं आपको फटाफट बता देता हूँ डिटेल क्या क्या फिल करना होता है। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे स्क्रीन पर देख सकते हैं, यहाँ पे लिखा हुआ नजर आता होगा डेबिट कार्ड या तो फिर एटीएम कार्ड का जो फर्स्ट फोर डिजिट नंबर होता है, फर्स्ट फोर डिजिट नंबर आपको इस बॉक्स में फिल करना है। जो एटीएम कार्ड या डेबिट कार्ड का जो फर्स्ट फोर डिजिट नंबर होगा वो फिल कीजिए। उसके बाद यहाँ पे सेम एज आपको लास्ट फोर डिजिट फिल करना है, ठीक है। एटीएम कार्ड डेबिट कार्ड का लास्ट फोर डिजिट आपको दूसरा कॉलम में फिल कर देना है, ठीक है। उसके बाद तीसरा ऑप्शन यहाँ पे देख सकते हैं आपके पास नजर आता होगा एक्सपायरी डेट। अब एक्सपायरी डेट भी आपको फिल करना होता है। आप देखिए एटीएम कार्ड में आपको या तो डेबिट कार्ड में आपके पास एक्सपायरी डेट मिल जाएगा, वहां पे आपको लिखा हुआ नजर आ जाता है, ठीक है। अब एक्सपायरी डेट भी दोस्तों आपको ध्यान से फिल करना होगा, इसमें किसी भी प्रकार से स्लैश वगैरह नहीं देना है। यहाँ पर जैसे देख सकते हैं यहाँ पे आपके पास नजर आता होगा मंथ और ईयर, जो भी मंथ होगा आप सिंपल से मंथ दीजिए। उसके बाद दोस्तों ईयर आपको टाइप करना है। ईयर का जो फॉर्मेट होता है वो आप अपना एटीएम कार्ड में देखिए, वहां पे सिर्फ जो स्लैश लगा होगा उसे आप हटा सकते हैं। जैसे स्क्रीन पर देख सकते हैं यहाँ पे फॉर्मेट आपको दिख रहा होगा, ठीक है। सेम एज आपको यहाँ पे फिल कर देना जो भी आपका होगा एटीएम कार्ड या डेबिट कार्ड पे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे लास्ट ऑप्शन आपके पास नजर आता है, जो भी आपका डेबिट एटीएम कार्ड का जो पिन आपने बनाए होंगे, ठीक है, वो पिन दोस्तों यहाँ पे आपको इंटर करना है। और इतना डिटेल फिल कर देने के बाद दोस्तों फाइनली आपको नजर आता है कंटिन्यू, कंटिन्यू पर आपको क्लिक कर देना है। कंटिन्यू पर क्लिक करने के बाद आपके पास इस प्रकार से इंटरफेस आ जाता है। अब दोस्तों यहाँ पे टर्म एंड कंडीशन आपके पास नजर आ जाता है। उससे पहले दोस्तों यहाँ पे पूरा डिटेल आपके मेंशन होते हैं, ठीक है। जो भी एड्रेस वगैरह आपका जो भी नाम होगा यहाँ पे आपके पास क्लियर मेंशन हो जाता है, ठीक है। पढ़ना चाहते हैं आप इसे पढ़ सकते हैं, ठीक है, केयरफुली आप पढ़ सकते हैं, ठीक है। उसके बाद नीचे देख सकते हैं आपके पास नजर आता होगा यहाँ पे एग्री टर्म एंड कंडीशन आपको यहाँ पे देना होगा, ठीक है, इसे अलाउ करना होगा। इसके लिए यहाँ पे आपको इस बॉक्स पर आपको टिक मार देना है। टिक मार देने के बाद यहाँ पे नीचे देखिए आपके पास लिखा हुआ नजर आ रहा है I agree, ठीक है। सिंपल आपको दोस्तों आपको I agree पर क्लिक करना है।
I agree पर क्लिक करने के बाद आपके पास एक नया इंटरफेस आ जाता है, जिसे स्क्रीन पर देख सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे आपको पासवर्ड सेट करने के लिए बोला जा रहा है, तो पासवर्ड सेट करने से पहले दोस्तों आपको थोड़ा सा ध्यान देना है। जो भी दोस्तों यहाँ पे पासवर्ड सेट कीजिएगा वही दोस्तों आपका bank of india का इंटरनेट बैंकिंग सेवा का पासवर्ड हो जाता है, ठीक है। तो पासवर्ड सेट करने से पहले आपको यहाँ पे एक स्ट्रॉन्ग पासवर्ड सोच लेना है, तभी दोस्तों यहाँ पे पासवर्ड सेट कीजिएगा। स्ट्रॉन्ग पासवर्ड कहने का मतलब दोस्तों आपको पासवर्ड में capital letter, small letter, one two numeric शब्द और दोस्तों यहाँ पे साथ साथ आपको स्पेशल करेक्टर भी लगाना है, जैसे स्टार हो गया, एट the rate हो गया, ये सब आपको हच वगैरह लगा करके यहाँ पे आप सिक्स डिजिट से लेकर के आप अट्ठाईस कैरेक्टर तक आप लगा सकते हैं। यहाँ पे पढ़ना चाहेंगे आप पूरा यहाँ पे डिटेल आपके पास मेंशन हो जाता है। जैसे तो एक फॉर्मेट में आपको स्क्रीन पर दिखा सकता हूँ, ठीक है, जिस प्रकार से यहाँ पे फॉर्मेट दिया हुआ है उसी प्रकार से आप अपना अपना अनुसार अपना बनाइएगा, अपना पासवर्ड अपना सेट कीजिएगा, ठीक है। यहाँ पे एक फॉर्मेट में बताया ताकि आपको दिक्कत ना हो, ठीक है। उसके बाद अगर पढ़ना चाहते हैं यहाँ पे पढ़ सकते हैं, क्लियर हो गया होगा। तो सिंपल से जो भी पासवर्ड आप रखना चाहते हैं यहाँ पे आपको पासवर्ड फिल कर देना है, ठीक है। उसके बाद सो सेम पासवर्ड जो ऊपर बॉक्स में आप फिल कीजिएगा वही पासवर्ड दोस्तों आपको यहाँ भी फिल कर देना है। उसके बाद दोस्तों आपको नोट भी कहीं कर लेना है, क्योंकि दोस्तों आप कभी ना कभी भूल जाते हैं इसे, तो आपको एक बार नोट भी कर लेना है, कहीं आप नोट कर लीजिएगा। उसके बाद दोस्तों दोनों जगह पासवर्ड फिल कर देने के बाद यहाँ पर नजर आता होगा कंटिन्यू, कंटिन्यू पर आपको क्लिक कर देना है। कंटिन्यू पर क्लिक करने के बाद आपके पास इस प्रकार से इंटरफेस आ जाता है, देख सकते हैं सक्सेसफुली हो चुका है। चलिए ओके पर आपको क्लिक करना है। जैसे तो ओके पर क्लिक करते हैं फाइनली आपके पास यहाँ पर देख सकते हैं एक नया इंटरफेस आ जाता है। अब यहाँ पे फाइनली आपका यूजर आईडी वगैरह यहाँ पे क्रिएट हो चुका है, ठीक है। चलिए मैं आपको सबसे पहले समझा देता हूँ, जैसे स्क्रीन पर देख सकते हैं यहाँ दोस्तों आपके पास रेफरेंस नंबर शो हो जाता है, जो भी आपके पास रेफरेंस नंबर होगा वो यहाँ पे शो हो जाता है। उसके दोस्तों यहाँ पे अकाउंट नंबर भी शो हो जाता है, जैसे स्क्रीन पर देख सकते हैं अकाउंट नंबर वगैरह, कस्टमर आईडी, आपका नाम भी यहाँ पे शो हो जाएगा, ठीक है। फाइनली दोस्तों bank of india की तरफ से आपके पास एक लॉगिन आईडी यहाँ पे शो हो जाता है, जिसे स्क्रीन पर देख सकते हैं। इस लॉगिन आईडी का दोस्तों आपको नोट कर लेना है, या तो फिर यहीं से आप स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, ठीक है, कहीं नोट ही कर लीजिएगा, ताकि दोस्तों जब भी नेक्स्ट टाइम अपना bank of india में इंटरनेट बैंकिंग से ओपन करने के लिए जाए तो वहाँ दोस्तों इस यूजर आईडी जो आपके पास यहाँ पे बन का स्क्रीन के पास नजर आता होगा उससे आप लॉगिन हो पाए, ठीक है। तो यहाँ दोस्तों मैंने आपको दो चीज बताया था। सबसे पहले आपको पासवर्ड नोट करने के लिए ही बोला था, नहीं दोस्तों आप भूल जाते हैं, इसलिए पासवर्ड नोट कर लीजिएगा। और यहाँ पर स्क्रीन पर जो आपके पास यूजर आईडी नजर आता होगा इसे भी आपको नोट कर लेना है, ठीक है। फाइनली दोस्तों आपने यहाँ पे एक्टिवेट कर लिया है और फिलहाल दोस्तों आपको कुछ टाइम यहाँ पर लगेगा, ठीक है, एक्टिवेट होने में। आप यहाँ पे सबमिट किए हैं अपना इंटरनेट बैंकिंग सेवा के लिए, ठीक है। टाइम जो लगता है दोस्तों यहाँ पे सबसे ऊपर में इंस्ट्रक्शन दिया हुआ है, तो यहाँ पे आप पढ़ सकते हैं, देख सकते हैं यहाँ पे बोला जा रहा है वन वर्किंग डे यहाँ पे लग सकता है, लेकिन इसको कुछ समय पहले ही हो जाता है, एक दिन से पहले ही हो जाता है, कुछ एक दो तीन घंटा में भी हो जाता है। आप एक बार ट्राई कर लीजिएगा, ठीक है, खोल करके आप देख लीजिएगा अपना bank of india के इंटरनेट बैंकिंग सेवा। तो ओपन करने के लिए फिर से मैं आपको प्रोसेस बता देता हूँ, इसलिए फिर से आपको होम पेज पर ही आ जाना, ठीक है। होम पेज पर आ जाइएगा, तब दोस्तों यहाँ पे जो आपने आपको स्क्रीन पर नजर आता होगा जो आपने नोट किया होगा यूजर आईडी, यहाँ पे यूजर आईडी जो bank of india की तरफ से आपको क्रिएट करके दे दिया गया वो यहाँ पे एंटर कीजिएगा। उसके बाद जो अभी आपने पासवर्ड क्रिएट किए होंगे वो पासवर्ड यहाँ पे आपको फिल कर देना, ठीक है। फिल कर देने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं आपके पास नजर आ रहा है कैप्चा, ठीक है, ये कैप्चा यहाँ फिल कीजिएगा। उसके बाद नीचे देखिए आपके पास नजर आता है तो सबमिट, सबमिट पर क्लिक कर देना। जैसे उसको सबमिट पर क्लिक करते हैं उसके बाद फाइनली आप अपना bank of india का इंटरनेट बैंकिंग सेवा का प्रोफाइल में आप लॉगिन हो जाएंगे, ठीक है। उसके बाद जो भी आप अपना बैंक के अनुसार जो भी काम करना चाहते हैं ईजी वे में कर सकते हैं, बैलेंस वगैरह चेक करना या जो भी काम करना चाहते हैं ईजी वे में कर सकते हैं। लेकिन इसको एक्टिवेट होने में यहाँ पे वन डे वर्किंग डे लग जाता है, ठीक है। आपको ध्यान देना है, अगर पहले भी हो सकता है बाद में भी हो सकता है, तो आपको यहाँ पे ध्यान देना, घबराने वाली बात नहीं, फाइनली आपका एक्टिवेट हो जाता है। तो दोस्तों यही था प्रोसेस जो मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से सबसे आसान और सबसे सरल तरीके से बताने की कोशिश किया। और जो जो मेन पॉइंट आप लोग को याद करने और ध्यान देने के लिए मैं बोला था आपको जरूर ध्यान देना है, तभी दोस्तों इजी वे में अपना bank of india का बिना गलती किए हुए आप इंटरनेट बैंकिंग सेवा को एक्टिवेट कर सकते हैं। तो आशा करते हैं इस वीडियो के माध्यम से मैं आप लोग को कंप्लीट जानकारी दे पाया हूँ। किसी प्रकार डाउट या कंफ्यूजन होगा डायरेक्ट आप कमेंट कर सकते हैं, जो भी सोल्यूशन होगा मैं आप लोग को बताने की कोशिश करूंगा, ठीक है दोस्तों। तो आशा करता हूँ वीडियो आप लोग को अच्छा लगा और अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किए तो वीडियो को फटाफट लाइक कर देना। चैनल पर नए हैं इसी प्रकार से वीडियो पाना चाहते हैं तो वीडियो के नीचे देखिए रेड कलर सब्सक्राइब का बटन मिलता होगा, इस पर भी क्लिक कर देना है, बेल घंटी भी आप लोग को प्रेस कर देना है ताकि आने वाला हर नेक्स्ट वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुंच सके। फिर से मिलते हैं एक इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तो दोस्तों जय हिंद जय भारत।